नेक्स्ट पॉइंट है सर डिविडेंड। सर डिविडेंड बड़ा आसान सा टॉपिक है, सबसे बड़ा गिफ्ट था जो कि कवर कर लिया। अब डिविडेंड ना देखिए, ध्यान दीजिए, डिविडेंड दो तरीके की कंपनी डिक्लेयर कर सकती है सर। सर दो तरीके की कंपनी कौन कौन सी? एक हो सकता है इंडियन कंपनी, एक हो सकता है आपका फॉरेन कंपनी, एक हो सकता है आपका डोमेस्टिक कंपनी। एक तो आपका होगा इंडियन कंपनी, एक हो सकता है आपका फॉरेन कंपनी और एक हो सकता है डोमेस्टिक कंपनी। चलिए समझ लेते हैं सर। सर लॉ क्या कहता है, अगर आप इंडिया, सबसे पहले तो हमें समझना है इन तीनों कंपनी किसको हम इंडियन कंपनी को बोले, किसको डोमेस्टिक बोले, किसको हम आप फॉरेन कंपनी बोले। जिसने जिस कंट्री में अगर भारत के अंदर रजिस्ट्रेशन अपनी कंपनी को करवा लेता है तो वो इंडियन कंपनी, अगर आपने बाहर इंडिया के रजिस्ट्रेशन करवाया तो दैट इज फॉरेन कंपनी। तो इंडिया की कंपनी और फॉरेन कंपनी तो समझ में आ गया। अब है डोमेस्टिक कंपनी। डोमेस्टिक कंपनी ऐसी कंपनी होती है जो कि रजिस्टर तो बाहर है लेकिन अपने सारे एक्टिविटी इंडिया के अंदर कर रही है, तो उसे डोमेस्टिक कंपनी बोलेंगे। मान लेते हैं एक कंपनी ने रजिस्ट्रेशन बाहर कर रखा है, शेयर मार्केट इंडिया में लिस्ट है, सारे एजीएम इंडिया में लेती है, सारे डॉक्यूमेंट जितने भी रिलेटेड है इंडिया में रखती है, सारे डिसीजन इंडिया में ले रही है, तो ऐसे कंपनी को हम क्या दे देते हैं, डोमेस्टिक कंपनी। सर आज से पहले 2020 से पहले की बात करूंगा, डिविडेंड जब मिलता था इंडियन कंपनी से तो फुल्ली एग्जेम्प्ट हो जाता था, और अगर आपका डिविडेंड मिलता था किससे, इंडियन कंपनी से, तो फुल्ली एग्जेम्प्ट, और बाकी सभी के लिए क्या होता था हमारा टैक्सेबल होता। तो इस पे काफी टाइम शुरू में सबसे पहले बताता हूं, पी चिदम्बरम से पहले, पी चिदम्बरम से पहले जो भी फाइनेंस मिनिस्टर थे उन्होंने कहा भैया डिविडेंड टैक्स फ्री होगा। अब डिविडेंड टैक्स फ्री बोलने का मेन कारण क्या था पता है? डिविडेंड हमारा टैक्स फ्री है। डिविडेंड किसके ऊपर मिलेगा? अब सर शेयर्स के ऊपर डिविडेंड मिलेगा तो आपको टेंशन फ्री रहेगी, इस पे तो टैक्स देना ही नहीं है। तो आप क्या करोगे, शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट करोगे, एफडी को तोड़ोगे और कहां पैसे इन्वेस्ट कर, कर दोगे, क्योंकि एफडी पे ब्याज मिलेगा, टैक्स लग जाएगा, और शेयर मार्केट तो ये क्या था, एग्जेम्प्टेड। तो फिर गवर्नमेंट ने सोचा लिक्विडिटी बढ़ाने के लिए क्या कर देती है, एग्जेम्पशन। जैसे शेयर मार्केट में ज्यादा पैसा आएगा तो कंपनी के पास क्या आएगा, फंड, और कंपनी के पास जब फंड आएगा तो कंपनी क्या करने वाला है, उस पैसे का इस्तेमाल, और जब कंपनी उस पैसे का इस्तेमाल करेगा तो क्या क्रिएट हो जाएगा, एम्प्लॉयमेंट। और सरकार का एक ही एजेंडा होता है, जहां एम्प्लॉयमेंट क्रिएट हो गया वो जीत जाएगी।
अगर अभी मान लेते हैं कोई भी गवर्नमेंट हो, आपके एम्प्लॉयमेंट बहुत सारी आ जाए, आपको नौकरी के लिए कहीं भटकना नहीं पड़े, तो आप बोलेंगे बहुत बढ़िया सरकार है। फिर पी चिदम्बरम आए सर, पी चिदम्बरम आए 2006 के आसपास, आ, छह, हाँ पांच और छह में 2008 तक रहे, 8-9 तक। तो पी चिदम्बरम ने क्या करा सर, यहां पे क्या होता था नॉर्मली, अगर मान लेते हैं एक्स है, वाई है, जेड है, अगर जेड को डिविडेंड मिलता है 3 लाख रुपए, जेड को डिविडेंड क्या मिलता है हमारा 3 लाख रुपए, तो 2.5 लाख रुपए तक एग्जेम्प्ट बैलेंस विल be taxable हो जाए कर, करेगा। अगर जिसको टैक्सेबल करें, अगर मैं बोलूं डिविडेंड टैक्सेबल है तो डिविडेंड टैक्सेबल में मान लो एक्स को मिला 50,000 का डिविडेंड, तो एग्जेम्प्ट ही हो गया भाई। मैंने बोला डिविडेंड टैक्सेबल है, आपकी इनकम ही डिविडेंड है, आपको मिला 50,000 का डिविडेंड, क्या 50,000 पे आप टैक्स दोगे सरकार को? नहीं दोगे। मैंने बोला डिविडेंड एग्जेम्प्ट है, तो आपको अगर 1 करोड़ रुपए भी डिविडेंड मिल जाता है, एग्जाम्पल लेके चल रहा हूं, वैसे 10 लाख तक एग्जेम्प्ट था, 1 करोड़ भी आपको डिविडेंड मिल जाता है तो आपका सारा क्या हो जाएगा। लेकिन पी चिदम्बरम ने बड़ी चालाकी दिखाई, बोला कंपनी तुम ना शेयर होल्डर को जब भी 1 रुपए भी डिविडेंड दोगे तो इसके ऊपर पहले टैक्स काट के हमें दे देना, जिसका नाम था सीडीटी, कॉर्पोरेट डिविडेंड टैक्स, जो कि अब हटा दिया गया है 2020 के बाद। फिर आपका ये हटा दिया गया। ये फाइनेंशियल मैनेजमेंट में अभी भी एग्जिस्ट करता है, और आगे जब आप आओगे कॉर्पोरेट अकाउंट पे जिसने पढ़ा होगा वहां पे भी सीडीटी था, वहां पे भी डिस्कस किया था सर, ये हट चुका है सिलेबस का पार्ट अब नहीं रहा है, और आने वाले जो भी बच्चे हैं जो पढ़ेंगे कभी कॉर्पोरेट अकाउंटिंग वहां भी होगा। तो अब कंफ्यूजन हो सकता है, मैं पुरानी और नई बुक, क्योंकि बच्चे ना देखो 10 ईयर पढ़ रहे होते हैं, तो 10 ईयर या कोई और पुरानी रेफरेंस बुक कॉलेज वाले कहीं से भी पीडीएफ डाउनलोड कर लिया, गूगल कर लिया, तो गूगल पे सारी बात सच्ची नहीं होती लिखी हुई। आप ट्रस्ट करते हो ना गूगल पे, गूगल पे सारी चीजें फैक्ट नहीं होता, जिसने कब पोस्ट डाला उसके अकॉर्डिंग बताएगा वो। तो, तो कोई बच्चा देखेगा सर हमने तो गूगल पे देखा डिविडेंड तो एग्जेम्प्ट होता है, आप तो टैक्सेबल बता रहे हो। भाई पुरानी बातें हैं, वो अपडेट नहीं हुआ होगा। अभी करंट में डिविडेंड फुल्ली टैक्सेबल है, और 2020 से पहले डिविडेंड क्या हुआ करता था फुल्ली, और 2008 से पहले डिविडेंड हुआ करता था फुल्ली टैक्सेबल। तो पहले टैक्सेबल था, फिर एग्जेम्प्ट किया, फिर क्या कर दिया, टैक्सेबल कर दिया। तो उसमें कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना है सर। सर जब डिविडेंड हमारा फुल्ली क्या है टैक्सेबल है, तो सर इंडियन कंपनी हो तब भी टैक्सेबल, और फॉरेन कंपनी है तब भी टैक्सेबल, और सर डोमेस्टिक कंपनी है तब भी टैक्सेबल। अगर ये टैक्सेबल है तभी तो सर ये अदर सोर्स का इनकम माना जा रहा है। अगर एग्जेम्प्टेड होता तो अदर सोर्स में कहां से आता हमारा। तो ये डिविडेंड हमारा फुल्ली टैक्सेबल होता है, इसलिए हमारा ये अदर सोर्स का इनकम माना जाता है। यहां पे एक शब्द आ गया नया, अमेंडेड आया है कह लो या चल रहा था, डीम्ड डिविडेंड। ये एग्जाम में पूछा जा सकता है, डीम्ड डिविडेंड।
सर डिविडेंड का इसका सेक्शन 115 हुआ है तो मैं सेक्शन पे नहीं जा रहा, आपको सिंपल समझना है। कई बार कंपनी क्या करती है, डिविडेंड टैक्सेबल है, तो कई बार कंपनी ऐसे एक्टिविटी कर देती है जिससे कि बोलती है हमने तो डिविडेंड नहीं दिया, लेकिन सरकार बोलती है ये डिविडेंड ही है और इस पर टैक्स लेंगे। यानी कंपनी ने बोला हमने तो डिविडेंड नहीं दिया, लेकिन गवर्नमेंट ने उस ट्रांजैक्शन को देखा तो देखा कि कहीं ना कहीं डिविडेंड का मतलब क्या है, शेयर होल्डर का फायदा पहुंचाना, यही होता है शेयर होल्डर का फायदा पहुंचाना। तो गवर्नमेंट ने देखा अल्टीमेटली शेयर होल्डर के पास फायदा पहुंच रहा है तो उसको गवर्नमेंट बोल देती है डीम्ड। जैसे फॉर एग्जांपल कंपनी ने नंबर वन पॉइंट, कंपनी ने क्या करा, कोई प्रॉपर्टी दे दिया, प्रॉपर्टी दे दिया किसको, शेयर होल्डर को। और ये प्रॉपर्टी कंपनी ने कहां से दिया था, आउट ऑफ, यानी कंपनी के पास अकाउंट में 10 लाख रुपए का प्रॉफिट था और शेयर होल्डर को 10 लाख रुपए का प्रॉपर्टी दे दिया, प्रॉपर्टी प्लॉट वगैरह कुछ भी मान लो, प्रॉपर्टी दे दिया। तो गवर्नमेंट कहती है भैया ये प्रॉपर्टी आपने कहां से दिया, बोला प्रॉफिट पड़ा हुआ था उससे दिया। तो गवर्नमेंट कहती है सर जो ये प्रॉफिट है ना आपने शेयर होल्डर को प्रॉपर्टी दिया है, डिविडेंड नहीं दिया, लेकिन हम मानेंगे ये क्या है सर, डिविडेंड है। समझ में आई बात आपको? नंबर दो, आपने बोनस, सर अब बोनस शेयर अगर आप इक्विटी पे दोगे तो इसकी बात नहीं कर रहे हैं, मैंने क्रॉस लगा दिया। प्रेफरेंस शेयर वाला बोनस शेयर आपका डीम डिविडेंड माना जाएगा। प्रेफरेंस शेयर होल्डर को मैंने बुलाया इधर आ, हमारे पास बहुत सारा पैसा है, ये ले तेरे को बोनस शेयर हमने दे दिया। प्रेफरेंस शेयर होल्डर वालों को क्या मिल गया, बोनस शेयर्स, तो इसका मतलब फ्री का शेयर मिल गया। इक्विटी वाले को मिलता है तो वो बात अलग है, वो तो भैया नॉर्मल है, लेकिन प्रेफरेंस शेयर होल्डर वाले को बोनस देने का मतलब बोलता है हमने आपको क्या दे दिया, डिविडेंड। और जो प्रेफरेंस शेयर होल्डर वाले बोलेंगे ना कि हमें बोनस मिला है, तो बोलेंगे भैया तेरे को बोनस नहीं मिला था, डिविडेंड मान इसको, और इस डिविडेंड मान के इसके ऊपर क्या दे दे तू, अब टैक्स दे दे। तीसरा, कंपनी जब लिक्विडेट होती है, कंपनी लिक्विडेट होती है, लिक्विडेट मतलब देखो जैसे पार्टनरशिप फर्म बंद होता है उसे बोलते हैं डिसोल्यूशन, और जब कंपनी बंद होती है तो उसे बोलते हैं लिक्विडेशन। तो सर जब कंपनी लिक्विडेशन होती है तो अपने एसेट्स लाइबिलिटी सब शेयर होल्डर को बांट देगी और जो भी प्रॉफिट होगा वो भी बांट देगी। तो उस टाइम पे लिक्विडेट के टाइम पे जो जो चीजें दिया जाएगा उसको प्रॉफिट में से जितना इक्वल टू प्रॉफिट है, जैसे मान लो इसने प्रॉपर्टी एक लाख का दिया और प्रॉफिट इसके पास था सर पचास हजार रुपए का। प्रॉफिट कितना था? पचास का। प्रॉपर्टी कितने का दिया इसने? एक लाख का, तो डिविडेंड पचास हजार कंसीडर होगा जितना प्रॉफिट है। सेम बोनस शेयर, यानी जितना प्रॉफिट, क्योंकि डिविडेंड कॉल करते हैं अगर प्रॉफिट किसी के हाथ में जा रहा है कंपनी का, दैट इज नॉट प्रॉफिट, उसे क्या बोलेंगे हम? डिविडेंड। पार्टनरशिप का प्रॉफिट किसी के हाथ में जा रहा है तो उसको करते हैं प्रॉफिट। तो यहाँ पे सेम, यहाँ पे देखा जाए तो लिक्विडेशन के टाइम पे जो प्रॉफिट का हिस्सा आपके पॉकेट में आएगा उसको क्या बोलेंगे हम? डिविडेंड माना जाएगा। तो डीम डिविडेंड, देखो डिविडेंड जैसा है नहीं है, लेकिन क्या माना जा रहा है? डीम डिविडेंड है आपका ये। सर इसके बाद आपको कोई डिबेंचर मिल गया या शेयर सर्टिफिकेट, डिबेंचर बॉन्ड मिल जाता है आउट ऑफ प्रॉफिट, तो सर बड़ी सीधी सी बात है, अगर आउट ऑफ प्रॉफिट यानी प्रॉफिट के अलावा कभी भी आपको शेयर्स या डिबेंचर मिल जाता है तो that is called deem dividend, और वो डीम डिविडेंड होता है। डिविडेंड का पॉइंट आएगा तो क्या लिखना है सर? डिविडेंड आपका फुल्ली टैक्सेबल होता है, चाहे आपका इंडियन कंपनी से हो, चाहे फॉरेन कंपनी से हो, चाहे डोमेस्टिक कंपनी से हो। अब आपको एक्सप्लेन करना what is the Indian company, what is the foreign company and what is the domestic company. उसके बाद बोलोगे यहाँ पे एक डीम डिविडेंड भी होता है जो कि शेयर होल्डर के टैक्सेबल होता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल कोई प्रॉपर्टी दिया गया आउट ऑफ प्रॉफिट से, एग्जाम्पल बोनस शेयर दिया गया प्रेफरेंस शेयर पे, एग्जाम्पल आपने बोनस डिबेंचर वगैरह डिस्ट्रीब्यूट कर दिया आउट ऑफ प्रॉफिट पे, तो इसको क्या बोलते हैं हम? डिविडेंड। टैक्स रेट पे बनाएंगे ना, अभी निकालने की जरूरत नहीं है, टैक्स रेट पे बनाएंगे वीडियो, सब पे वीडियो बनाएंगे, चिंता मत करो। आज तारीख कितनी है? दस, पांच दिन है, पांच दिन मैंने कमिटमेंट किया सिलेबस खत्म करना है तो मैंने करना है, और उसमें सब कुछ होगा आपका, वीडियो भी होगा, टैक्स रेट भी होगा, जितना भी होगा पूरा कंप्लीट होगा उसके अंदर। और कुछ बच्चे कह रहे हैं सर सैलरी के अंदर आपने रिटायरमेंट वाला कॉन्सेप्ट छूट गया है, उसके क्वेश्चन प्रैक्टिस नहीं किए थे, तो वो भी होगा। सर कैपिटल गेन के अंदर डेप्रीशिएशन छोड़ा है, वो भी होगा। मतलब सब कुछ, मुझे सारी बातें याद है, लेकिन किस चैप्टर से मुझे कनेक्ट करना है उसका वेट कर रहा हूं मैं बस। जैसे पीजीबीपी स्टार्ट होगा ना, सब आपस में मिल जाएंगे और वहां से पॉइंट हम कनेक्ट करके कंटिन्यू करेंगे। सर डिडक्शन का भी पार्ट पेंडिंग है, हाँ डिडक्शन में भी पीजीबीपी का कुछ पार्ट पेंडिंग है। चलिए सर, ये क्या था हमारा डिविडेंड। मैंने कहा था एक डिविडेंड इंपॉर्टेंट है, एक आपका गिफ्ट इंपॉर्टेंट है और एक आपका casual income. Sir casual income क्या है? अचानक से हो जाए, जिसके अंदर मेनली कैजुअल इनकम में रखा गया है आपका लॉटरी, कैजुअल इनकम में रखा गया आपका लॉटरी के अलावा कार्ड गेम या बेटिंग रखा गया है, या फिर आप मान सकते हो क्रॉस पजल गेम, ये सारे गेम है, यानी सट्टा बाजारी मेनली कह सकते हैं कैजुअल इनकम में रखा गया है। तो सर कैजुअल इनकम में, कैजुअल इनकम में कह ले हम लॉटरी की इनकम बोल दें, तो आप ध्यान दीजिएगा, मेनली ना ये मान लेते हैं मिस्टर राम है। सर केबीसी से, केबीसी से जो पैसा जीतते हो क्या भी ये, ये भी कैजुअल इनकम का? बिल्कुल हाँ, ये भी कैजुअल इनकम का पार्ट होता है। स्टार्टिंग में केबीसी आया था ना तो कौन बनेगा करोड़पति था, तो उस टाइम पे स्टार्टिंग में मैंने देखा था एक हर्ष नाम के पर्सन ने जीता था एक करोड़ रुपए। तो पहले तो करोड़पति जब फर्स्ट टाइम आया था तो बहुत पॉपुलर हुआ था, उसके बाद दूसरी बार हुआ तो कौन बनेगा करोड़पति, तो उसने बोल दिया भैया बहुत लोगों ने इसके ऊपर केस कर दिया कि करोड़पति तो है ही नहीं मिलते, तो सत्तर लाख ही है, तीस परसेंट तो कट ही जाते हैं। फिर वो लेके आए थे कौन बनेगा टू करोड़पति, यानी उसने करोड़पति के अंदर प्राइस बढ़ा दिया और वो कितना कर दिया उसने दो करोड़। फिर बाद में आया पांच करोड़ रुपए, फिर बाद में इतना नहीं चला जो पहली बार उसका फेमस हुआ था, पॉपुलर हुआ था। तो सर ये पर्सन है मान लेते हैं, और ये कंपनी कैसीनो है, कैसीनो है मान लेते हैं डेल्टा कॉप, ये कैसीनो कंपनी है। और ये पर्सन क्या करता है, यहां पे जाता है और यहां पे जाके कार्ड खेलता है या और कोई भी गैम्बलिंग वाला काम कर रहा है। तो उस सिचुएशन में यहां से इसने कमा लिए वन सी आर, कितने कमा लिए, एक करोड़ रुपए कमा लिए। किसने कमा लिए सर? मिस्टर राम ने। सर मिस्टर राम ने एक करोड़ रुपए कमा लिए, ओके कोई बात नहीं। अब एक करोड़ रुपए ये लेके आ नहीं सकता, इसको पता है ये कंपनी, गवर्नमेंट बोलती है भैया तू गलत काम कर रहा है लेकिन तुझे लाइसेंस भी दे रहे हैं, तुझे परमिशन भी दे रहे हैं, तो एक बात मेरी याद रखियो, एक रुपए भी कोई जीत के जाएगा ना तेरे पास से तो उसके ऊपर तीस परसेंट पहले तू काट लियो और वो तीस परसेंट काटने के बाद उसको पैसे दियो और तीस परसेंट मेरे पास जमा करवा दियो। गवर्नमेंट ने ये इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है क्लियरली इन कंपनी को। यानी कोई पांच हजार रुपए जीत रहा है तो तीस परसेंट काट ले, पंद्रह सौ रुपए काट लिया और उसको कितने दिए, पैंतीस सौ रुपए। तो सेम ऐसे अब राम को कितने मिले होंगे, एक करोड़ रुपए मिला होगा क्या? नहीं सर। तो सत्तर लाख जो मिला इसे बोलते हैं नेट ऑफ। कितने हैं, कितने परसेंट कट के मिला नेट ऑफ? थर्टी परसेंट कट के मिल गया कितना, सत्तर लाख रुपए। अब हमारा अदर सोर्स का कितना इनकम है सर? सर अदर सोर्स का इनकम सत्तर लाख नहीं माना जाएगा। अदर सोर्स का जब इनकम निकालोगे तो आपका ग्रॉस इनकम होता है अदर सोर्स में, जिसको हम बोलते हैं ग्रॉस अप करना होगा आपको। वर्ड है यहां पे ग्रॉस अप करना होगा, यानी अदर सोर्स का इनकम जब कैलकुलेट करोगे तो ग्रॉस अप कैसे करोगे, आपका net income divided by seventy into में हंड्रेड। आपको रेट दे या ना दे, आप मान लीजिए तीस परसेंट रेट है यहां पे, और प्लस में चार परसेंट आपका एजुकेशन सेस भी है। मैंने चार परसेंट नहीं ऐड किया, एग्जाम में आता नहीं, बस ग्रॉसअप क्या होता है, तो ग्रॉसअप का मतलब होता है जब कभी भी कोई लॉटरी का या क्रॉस पर या बैटिंग का पेमेंट मिलता है, वो नेट आफ्टर डिडक्टिंग टैक्स मिलता है, उसको हम वापस से विदाउट टैक्स के कितना पैसा होगा जान लेने को ही क्या कहते हैं, ग्रॉसअप। मान लो सपोज करो मैं ये बातें हटा देता यहाँ पे एक करोड़ रुपए नहीं, मैंने बोला इसको सत्तर लाख मिले हैं, तो आप समझ जाओ अच्छा इसने क्या जीता है, लॉटरी, सत्तर मिलेंगे तो टैक्स काट लिए होंगे, कितने काटे होंगे, तीस, तो इसने कितने जीते होंगे, एक करोड़ रुपए जीता होगा, इसको मिला कितना, सत्तर, किसने दिया, कंपनी ने इसको दिए, तो मतलब इसने टैक्स काट के दिया होगा इसको, तो इसने कितने पैसे जीते होंगे, एक करोड़। तो सिंपल सी बात है, एक करोड़ जो आपने बताया ना ग्रॉस अप है, एक करोड़ कैसे आए, देखो यहाँ पे सत्तर लाख डिवाइडेड बाय सत्तर इंटू में हंड्रेड, दैट इज एक करोड़ रुपए आ गया आपका, सौ लाख आ गया, ठीक है ना। तो ये था आपका यहाँ पे एक ग्रॉसर, सौ लाख एक करोड़ ही होता है, तो दैट इज आपका क्या हो गया, ये ग्रॉस अप का कॉन्सेप्ट है। आई एम वर्किंग इसलिए मुझे अब टाइम लगा है, प्लीज थोड़ा गाइड। बिल्कुल, मैं जिन बच्चों का रहता है कि भैया डेली बेसिस पे जो बच्चे ज्वाइन करते हैं तो उनका मैंने एक तो बत-, बता दिया है कि किस तरीके से स्टडी करें, और साथ के साथ अब मैं कुछ चैप्टर भी बता दूंगा स्पेसिफिक कि इस चैप्टर की इतनी वेटेज रहती है, उस चैप्टर को तो बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है, आपने करना ही करना है। तो वीडियो में गिवन है कि how to start income tax, तो उस वीडियो को जरूर देख लें आप। यहां तक क्लियर है सर? गिफ्ट कर लिया, डिविडेंड कर लिया, डिविडेंड के बाद क्या कर लिया हमने, आपका लॉटरी कैजुअल इनकम। चौथा क्वेश्चन रीडिंग वाला है, फटाफट से रीडिंग करके हम खत्म करेंगे। देखिए सर क्या कहता है लॉ, आपका पूछा जाएगा सर अदर सोर्स से कोई छह इनकम बताइए, कोई लिस्ट बताइए छह इनकम की, तो कोई भी इनमें से छह दस पूछ ले, दस बता सकते हो, कोई भी आप इनकम बता सकते हो अदर सोर्स से। तो सबसे पहले आप बोलोगे सर अदर सोर्स से डिविडेंड इनकम कहां से है, अदर सोर्स से। डिविडेंड इनकम बोला गया कि सिर्फ डिविडेंड इनकम के ऊपर आप पूरा एक्सप्लेनेशन दीजिए कि डिविडेंड का क्या ट्रीटमेंट है, तो जो हमने पीछे सीखा है वो ट्रीटमेंट देना पड़ेगा। अगर बोलता है लिस्ट बताइए कोई, तो आप ये लिस्ट लिख सकते हैं सिंपल, और एक और ज्यादा आपको लिखना है तो इस यहीं पे डिविडेंड को एक्सप्लेन भी कर सकते हैं। अगला इनकम है winning from lottery, crossword puzzle, race, card game, ये सब भी किसका इनकम है सर, अदर सोर्स। हालांकि इसके ऊपर भी हमने अलग से क्वेश्चन कर लिया। अब गिफ्ट भी क्या है हमारा, कौन सा इनकम है, अदर सोर्स। तो ये तो तीन क्वेश्चन आपके ऐसे इंडिविजुअल भी पूछे जा सकते हैं और लिस्ट के अंदर भी ये इंक्लूड होंगे। अब जब लिखोगे ना कि अदर सोर्स की इनकम बताइए, तो गिफ्ट जब लिखोगे तो गिफ्ट लिखोगे अदर देन रिलेटिव, रिलेटिव के अलावा जो मिलेगा वो मेंशन करना है वहां पे, क्योंकि आपने लिख दिया गिफ्ट रिसीव, तो गिफ्ट तो भैया रिलेटिव से, वो तो इनकम है ही नहीं, वो तो एग्जेम्प्टेड है। लॉ कहता है एग्जेम्प्टेड इनकम को अदर सोर्स में नहीं डाल सकते। कोई किसान है, खेती कर रहा है, तो उसका मान लेते हैं फार्मिंग का काम है, तो वो एग्जेम्प्टेड है, तो ऐसा थोड़ी बोलेंगे अदर सोर्स का इनकम है उसका, क्योंकि वो एग्जेम्प्ट है। अगला पार्ट कहता है क्या सर, यहाँ से हमें पढ़ने वाली चीजें तीन तो हमें याद हो गई वैसे ही। आगे पढ़ने वाले income by way of interest security, किसी भी सिक्योरिटी यानी डिबेंचर पे मिले चाहे प्रेफरेंस शेयर पे, किसी पे भी इंटरेस्ट मिलता है, provide income chargeable under the head of आपका प्रॉफिट एंड गेन में अगर टैक्सेबल नहीं होता है तो कहां आ जाएगा, अदर सोर्स में। सर ऐसे प्रॉफिट एंड गेन में टैक्सेबल नहीं होगा अगर मुझे इंटरेस्ट मिला, मान लेते हैं कि मेरा काम ही है डिबेंचर बेचना खरीदना, मेरा बिजनेस, तो मेरा इनकम का बैंकर के लिए मान लो, बैंकर के लिए इंटरेस्ट क्या होता है, बिजनेस का, बैंकर का बैंक जो है वो काम क्या करता है, ब्याज पे पैसे देना, कहीं और से ब्याज पे लेना, यही अरेंजमेंट करता है, तो उसके लिए इंटरेस्ट तो बिजनेस इनकम है। तो अगर आपका इंटरेस्ट बिजनेस इनकम है तब तो वो पीजीबीपी में चला जाएगा, अगर बिजनेस इनकम नहीं है आपका इंटरेस्ट तो कहां चला जाएगा जाके अदर सोर्स में। ये कहानी समझाने की कोशिश कर रहा है इसमें। अगला पॉइंट देखते हैं, income from machinery plant furniture belongings to the assessee let out. मान लेते हैं आपके घर पे क्या है, कंप्यूटर है, लैपटॉप है, या फिर आपका प्रिंटर है, कुछ भी है। सपोज करो मशीनरी की बात कर रहे हैं, मैंने बोला भैया मुझे एक दिन के लिए प्रिंटर दिखा दो, पांच सौ रुपए ले लेना, जो भी इनका कार्टेज का होगा तो डलवाऊंगा और थोड़े से चार्जेस दे दूंगा। सेम ऐसे मोटर कार में ज्यादातर होता है, यहाँ पे तो नहीं होता मोटर कार, क्योंकि यहाँ पे किसी के पास व्हीकल्स है, रोड है, लेकिन गांव रूरल एरिया में सोचना पड़ता है कि वहां पे दूर डिस्टेंस डिस्टेंस पे मार्केट होता है, तो वो किसी से लेते हैं किराए पे। किराए पे मतलब जिनका काम किराए पे देना वो नहीं, वो किसी रिलेटिव से ले लेंगे या किसी फ्रेंड से ले लेंगे, बोलेंगे भाई तेरे को आज मैं पार्टी दे दूंगा, पाँच सौ रुपये तू ले लियो, पेट्रोल वेट्रोल मैं डलवा दूंगा, जा रहा हूँ मैं अभी आता हूँ फिर। तो जो उसको पाँच सौ रुपये किराया दिया है वो क्या है सर, वो अदर सोर्स का इनकम है, उसकी इनकम है वो। पाँच सौ तो फ्री फंड में मिले ना, वो क्या माना जाएगा उसके लिए, इनकम। तो अगर आपका काम ही रेंटिंग का है, ओला, ओला का काम ही यही है, या उबर काम ही यही है, तो वो उसका कौन सा इनकम माना जाएगा। सेम ऐसे मशीनरी भी लेट आउट पे दिया जाता है, प्रिंटर दे दिया मैंने, लैपटॉप दे दिया मैंने, अपने मोबाइल फोन दे दिया अपना, तो उस केस में क्या कहता है, income by way of interest, sorry income from machinery plant furniture belonging to the assessee let out या हायर, हायर मतलब किराए पे, provide to the income not chargeable in the head of business and profession. अगर बिजनेस एंड प्रोफेशन के अंदर चार्जेबल नहीं है तो सर वो कहां का पार्ट माना जाएगा, अदर सोर्स का पार्ट माना जाएगा। यानी जब कभी भी ऐसा पॉइंट आ जाए ना रेंट फ्रॉम मशीनरी, तो चेक करिए क्या उसका रेंटिंग का ही तो काम नहीं है। जैसे टेंट वालों का देख लो आप, टेंट वालों का क्या होता है, आपका जनरेटर वगैरह सब काम क्या है उसका रेंट पे देना, तो उसका किस में जाएगा, जनरेटर से रेंट जो है पीजीपीपी में। अगर आपके पास एक जनरेटर या इन्वर्टर है, आपने अपने दोस्त को दे दिया, बोला भाई पांच हजार रुपए दे दियो या दो हजार दे दियो, तो आपका जाएगा अदर सोर्स में। अगला पॉइंट है sir, where the assessee let out hire machinery plant furniture belongings to also building भी, बिल्डिंग इनसेपरेटेबल। सर इनसेपरेटेबल का मतलब क्या होता है, पहले तो देखो बिल्डिंग से किराया है तो सर हाउस प्रॉपर्टी का, और आपका मशीन, मशीनरी से किराया आया, तो अगर किराए पे काम है तो पीजीबीपी। लेकिन कई बार क्या होता है वो बिल्कुल अटैच्ड होता है, उसको सेपरेट नहीं किया जा सकता। यानी बिल्डिंग से आपने क्या करा, बिल्डिंग है और उस बिल्डिंग के अंदर टोटल देखा जाए एक अलमीरा है फर्नीचर का। अब उसने बोला कि भैया जो अलमीरा है इस साइड में रखा हुआ, उस अलमीरा का मैं रेंट नहीं दूँगा, मुझे बताओ टो, टोटल रेंट बताओ कितना है। मैंने बोला भैया देख तू अलमीरा के साथ लेगा तो तेरे को किराया लगेगा दस हजार रुपए, अगर अलमीरा मैं लॉक कर दूँगा इसका यूज नहीं करेगा तो तेरा किराया आठ हजार रुपए। मैंने ऐसे बोल दिया। क्या अलमीरा को यहाँ से अलग हटा के किया जा सकता है? अब मान लो मैं दस हजार रुपए किराया ले रहा हूं, तो ये दो चीजें हैं सर, अलमीरा भी है और मकान का किराया भी है, तो यहाँ पे सेपरेट करना बहुत मुश्किल है। तो अगर ऐसा सिचुएशन आया तो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि इस इनकम को आप अदर सोर्स में ले जाइए या इनकम को एचपी के अंदर कवर करिए। तो वही कहता है where the assessee let out hire the machinery plant furniture belongings to and also building letting of building inseparable, जिसको अलग नहीं किया जा सकता, from the letting out said machinery plant furniture, the income from such letting out not chargeable income under the head of PGBP। तो पीजीबीपी में अगर चार्ज नहीं करते तो यहाँ कर सकते हो। इसका एक एग्जांपल ले सकते हो, सेंटर एसी। अब सेंटर एसी का मतलब क्या होता है कि एक ही एसी होता है, आप मॉल वगैरह में जाते होगे तो एक ही एसी होता है, वो पूरा कूल करता है हर जगह पे, तो आप उस एसी को सेपरेट कर ही नहीं सकते, वो उसका एक तरीके से इंटीग्रल पार्ट है। तो अगर सेपरेट किया जा सकता है तो तो कर दो अलग अलग, नहीं किया जा सकता तो या तो वो उसका काम ही है, व्यापारी है तो बिजनेस में डाल दो, नहीं तो कहाँ चले जाएगा वो अदर सोर्स में चला जाएगा। सर आपको यहाँ पे लिस्ट लिखना है, क्या क्या लिस्ट लिखोगे? छह इनकम आ गया, डिविडेंड हो गया, गिफ्ट हो गया और लॉटरी हो गया। उसके साथ साथ क्या बताया मैंने, लॉटरी के साथ आपका ये था इंटरेस्ट था, इंटरेस्ट के बाद आपका प्लांट एंड मशीनरी हो गया। इसको याद रखना है तो रखिए, नहीं रखना तो आपकी इच्छा है, मैंने तो समझाता जा रहा हूं आपको। चलिए सर अगले पॉइंट पे चले। अगला पॉइंट कहता है, next point, any sum receive key man insurance policy including sum. अब सर की मैन इंश्योरेंस पॉलिसी क्या होता है, जैसे सिंगर वगैरह है या कुछ ऐसे पर्सन होते हैं जो कि आर्ट वगैरह करते हैं, तो सिंगर वगैरह क्या करते हैं, अपने थ्रॉट का इंश्योरेंस करवा लेते हैं, गले का, क्योंकि मेन काम उसका वही है। अब जैसे केबीसी है, मैं सिंपल सा एग्जांपल बताऊं तो एक बार ना अमिताभ बच्चन बहुत बीमार पड़ गया था बीच में, आपको अगर याद हो तो सभी बोल रहे थे कि भाई शायद अमिताभ बच्चन की इतनी तबीयत खराब हो गई, करीब छह महीने तक, ए, छह महीने नहीं, एक से डेढ़ महीने तक, कोविड में नहीं, कोविड से बहुत पहले की बात है ये, मेरे ख्याल 2010 के आसपास की बात चल रही है।
तो उस टाइम पे वो केबीसी शूटिंग पे थे, बीच में बीमार पड़ने की वजह से केबीसी, केबीसी जो है ना वो बंद करना पड़ गया, क्योंकि वो है ही नहीं, और केबीसी अमिताभ बच्चन की वजह से ही चल रहा था, किसी और को तो बिठा नहीं सकते वहाँ पे। फिर उसके बाद थोड़ा थोड़ा रोल ओवर शाहरुख खान को लाया गया था कि भाई तुम भी कर लो थोड़ा बहुत देखें, तो शाहरुख खान फ्लॉप हो गया था उस टाइम। तो जो ऑर्गेनाइजेशन, इवेंट ऑर्गेनाइजेशन है, वो क्या करती है, उस पूरे शो का ही क्या करवा देती है, इंश्योरेंस। और वो जब पूरे शो का इंश्योरेंस करवा देती है तो अगर वो शो बंद हो गया किसी वजह से तो इंश्योरेंस कंपनी उसको वो पूरा पेमेंट कर देती है जितना उस शो से कमाया जा सकता था। तो ऐसे सिचुएशन में जो अमिताभ बच्चन था उसको भी उसका फी कैंसिल नहीं किया गया, मिला था। तो जो पैसा मिला था वो शो का नहीं मिला था, उसने किसने दिया था, इंश्योरेंस कंपनी में। उसे बोला जाता है की मैन इंश्योरेंस पॉलिसी। ऐसा जो कि किसी की का मतलब क्या होता है, फैक्टर एक पर्टिकुलर एरिया के बेसिस पे, और उसका जो उसको पॉलिसी मिलेगा उसका इनकम जो होगा वो कहाँ टैक्सेबल हो जाएगा सर, अदर सोर्स के अंदर हो जाएगा। और जो एम्प्लॉयर को पैसा मिलेगा, जो जिसने करवाया है उसके लिए डिपेंड करेगा कहाँ टैक्सेबल होता है। तो कहता है कि key man insurance policy include allocated by way of bonus, such policy income not taxable salary, अगर सैलरी में टैक्सेबल नहीं हुआ और पीजीपीपी में टैक्सेबल नहीं हुआ तो कहाँ टैक्सेबल मानोगे, अदर सोर्स में। सैलरी में भी हो सकता है टैक्सेबल। मैंने मान लो कोई एम्प्लॉय रखा और एम्प्लॉय का मैंने इंश्योरेंस करवा दिया, वो बहुत अच्छा कारीगर था, मैंने उसका इंश्योरेंस करा दिया कि अगर ये छह महीने चला गया तो हमारा एक करोड़ों का नुकसान हो जाएगा, तो उस नुकसान से बचने के लिए मैंने उसका इंश्योरेंस करा दिया। तो जो उसको पैसा मिल रहा है वो सैलरी के अंदर चार्जेबल हो जाता है। एक का काम ही है यही कराना, तो उसका पीजीपीपी में, बाकी आपका दूसरा आ जाएगा। तो की मैन इंश्योरेंस यहाँ पे याद रखने वाली सिर्फ बात क्या है, आप सिर्फ ये लिख दोगे ना key man insurance policy also part of other source, तो ये चलेगा आपका। Any sum of money aggregate value of exceed पचास हजार, तो ये तो बात कर ही लिया हमने, पचास हजार विदाउट कंसिडरेशन, यानी कौन सी बात चल रही है ये सर, रिलेटिव को गिफ्ट वाली बात चल रही है। छप्पन दो दस सेक्शन मैंने बोला रेलेवेंट नहीं है, दस रोमन में ही लिखना है आपको, ठीक है। आगे कहता है where the closely company receive any previous year on resident person consideration issue share exceed the face value. Closely company पता है कौन सी होती है, प्राइवेट लिमिटेड कंपनी को नया नाम दे दिया गया क्लोजली कंपनी, पीवीटी, यानी प्राइवेट लिमिटेड कंपनी को क्लोजली कंपनी बोला गया। मान लेते हैं इसका शेयर का प्राइस एफएमबी है, एफएमबी मान लो हजार रुपए का शेयर है एक, और आपको इस कंपनी ने ऑफर कर दिया और आपने इस कंपनी से शेयर खरीद लिया सर, कितने का सर शेयर खरीद लिया, छह सौ रुपए में, तो आपका फायदा कितना हो गया, तो चार सौ रुपए सर कहाँ टैक्सेबल करोगे, सैलरी की इनकम तो है नहीं, बिजनेस तो है नहीं आपका, तो ये आपका चला जाएगा अदर सोर्स में। तो यहाँ पे क्लोजली क्या कहता है, where the closely held company receive any previous year और resident purpose any consideration issue shares that exceed the face value, then aggregate consideration receive such excess fair market value will be taxable. जितना भी फेयर मार्केट वैल्यू से एक्स्ट्रा मतलब के होगा वो क्या हो जाएगा हमारा टैक्सेबल हो जाएगा। सर इसके बाद क्या कहता है sir, income by way of interest on compensation. Sir आपको याद होगा कि जब हम कर रहे थे कैपिटल गेन, तो कैपिटल गेन के अंदर एक पॉइंट कहा था मैंने कि गवर्नमेंट कंपलसरी एक्वायर कर लेता है आपके प्रॉपर्टी को, तो वो अपनी मर्जी से जो मर्जी रेट देता है, लेकिन आप अड़ जाते हो और आप उसके अगेंस्ट केस कर देते हो। केस करने के बाद सर फैसला आता है 20 साल के बाद और आप केस जीत जाते हो, तो आपको सारा अमाउंट मिलेगा विद तो compensation, interest receive on compensation enhancement पे। तो लॉ कहता है कि भैया जब कभी भी आपका रिसीव होगा कंपनसेशन एनहांसमेंट पे इंटरेस्ट तो अदर सोर्स का मिलेगा, लेकिन सर 50% का फ्लैट डिडक्शन माना जाएगा। इस बात को याद रखना, अगर आपको 20 लाख रुपए का कंपनसेशन मिला तो अदर सोर्स की इनकम में कितना मानोगे, सिर्फ और सिर्फ 10 lakh, balance will be exempt, मतलब कि एग्जेम्प्ट हो जाता है। Remuneration receive by member of parliament, member of parliament में जो एमपी है या एमएलए है, इनको भी कोई भी पैसा मिलता है बाय वे ऑफ सैलरी, वहां पे बोलता है हम इसे सैलरी दे रहे हैं, लेकिन उनकी सैलरी नहीं होती क्योंकि उसका कोई ऑनर होता ही नहीं, तो उनकी सैलरी को टैक्सेबल करा जाता है, सैलरी हेड में नहीं, कहां पे, अदर सोर्स के हेड में। इनकम फ्रॉम अनडिस्क्लोज सोर्स, आपसे मान लेते हैं कोई ऐसा इनकम हो गया जो आप बता ही नहीं रहे कहां से पैसा आया। मान लेते हैं आपने क्या करा था, ड्रग्स वगैरह बेच के पैसा कमा लिया, आपके अकाउंट में पैसा पता चल गया, ड्रग्स बेचा है आपने, अब पता चल गया कि अकाउंट पे पैसे है, गवर्नमेंट ने बोला टैक्स, income tax ने पूछा पैसा कहां से आया, अब बोला ड्रग्स से बताऊंगा तो जेल भी जाऊंगा, पैसा भी छीनेगा ये, मैं बोल दूंगा पता नहीं कहां से आया, किसी ने अकाउंट में डाल दिया, समझ ही नहीं आ रहा किसने डाला है, तो ये क्या हो गया भाई, तेरे को पता नहीं चल रहा, ये अनडिस्क्लोज इनकम है, चल अदर सोर्स में आ जा, तेरा टैक्सेबल हो जाएगा ये। तो ऐसा इनकम जिसकी जानकारी कहां से कमाया नहीं बता पा रहे हो आप, या आपने नहीं बताया, तो उसको टैक्सेबल कहां कर देगी गवर्नमेंट, अदर सोर्स में। उसके बोलते हैं अनडिस्क्लोज, जो इनकम आपने डिस्क्लोज दिखाया ही नहीं। कहता है इंटरेस्ट ऑन बैंक डिपॉजिट, यहां पे आप पोस्ट ऑफिस भी मान सकते हो सर, और इंटरेस्ट जब कभी भी करते हैं तो इसमें भी एग्जेम्पशन होता है। कितना एग्जेम्पशन होता है सर, मैं यहां बात कर लेता हूं, 80 टीटीए, बाकी डिडक्शन में करूंगा, दस हजार रुपए तक एग्जेम्प्ट होता है, बैलेंस टैक्सेबल होता है। और इंटरेस्ट अगर मिलता है आपका पोस्ट ऑफिस से और वो भी सीनियर सिटीजन को, तो 80 टीटीबी में पांच हजार रुपए तक एग्जेम्प्ट होता है। आपको ये वाली लाइन जो मैंने व्हाइट मार्कर से लिखा है, अगर आपको याद रहता है तो ठीक, नहीं तो डिडक्शन में तो याद हो ही जाएगा। सिंपल सी बात है, इंटरेस्ट रिसीव करोगे टैक्सेबल हो जाएगा। रेंट फ्रॉम वेकेंट लैंड, अब देखो रेंट अगर आपको मिलता है, रेंट कहां से मिलेगा?
नहीं, टैक्स तो वही स्लैब रेट से, इनकम तो काउंट होगा ना। तो sir rent receive vacant plot, आपने मकान नहीं बनाया, प्लॉट है, और किसी ने आपका मान लेते 500 गज का एक प्लॉट लिया, अब एक पर्सन आया बोला कि मुझे यहाँ थोड़ा सा फंक्शन करना है, ले लेना दस पंद्रह हजार रुपए आपके प्लॉट पे करना चाहते हैं, मैंने कर लो कोई बात नहीं, बस बाउंड्री गिवन था उसका काम बन गया वहां पे, घर तो है नहीं। अगर वहां मकान बना देता तो कहाँ टैक्सेबल हो जाता वो, एचपी में। अब मकान है नहीं तो डेफिनेशन में आ नहीं रहा, 22 के डेफिनेशन में, 22 सेक्शन में डेफिनेशन में नहीं है, तो गवर्नमेंट ने बोला भैया तेरा ये वाला रेंट पता है कहाँ टैक्सेबल कर देंगे, ले जाके अदर सोर्स में, तो अदर सोर्स में टैक्सेबल हो जाएगा। Sir agriculture income situated outside India, India के अंदर एग्रीकल्चर इनकम हो तो कोई बात नहीं है, वो तो एग्जेम्प्ट है सर। लेकिन अगर इंडिया के बाहर आप ऑस्ट्रेलिया में जाके गेहूं उगा के आ रहे हो, खेती आप ऑस्ट्रेलिया के बाहर से पैसे आ रहे हैं आपके, तो बोलेगा सर एग्रीकल्चर इनकम है टैक्स फ्री कर दो, बोलेगा नहीं इंडिया में करना चाहिए आपको, ऑस्ट्रेलिया क्यों गए, तो वो इनकम आपकी कहां टैक्सेबल कर देंगे, वो अदर सोर्स का। इंटरेस्ट रिसीव डिले रिफंड, अब जैसे कई बार क्या होता है ना income tax के अंदर ना हम पैसे जमा करते हैं, मान लो टीडीएस काट लिया है, अभी बता मैंने टीडीएस का डिस्कशन नहीं किया, ई फाइलिंग में भी काफी सारे बच्चे बहुत परेशान हो रहे हैं भैया, एसओएल के अंदर और नॉन कॉलेज के अंदर ई फाइलिंग का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, सिर्फ रेगुलर कॉलेज में ई फाइलिंग का कॉन्सेप्ट है, वो भी आईटीआर नंबर 2 पूछा जाएगा, जिसका मैंने पूरा वीडियो डाल दिया है। तो वहां पे टीडीएस का कॉन्सेप्ट आया, वो बताया है। टीडीएस क्या होता है, आप जब कभी भी सैलरी, जैसे कि वहां पे उसने काटा था ना आपका, अभी मैंने बात किया था, मैंने बोला था टैक्स काट लिया, कहां गया हमारा ये लॉटरी पे जो 30% काटा था ना इसने, दैट कॉल्ड टीडीएस, इसको बोलते हैं टीडीएस। मतलब आपको जो हम पैसा दे रहे हैं ना, आपकी इनकम है, मेरे लिए खर्चा है, हम आपको पेमेंट कर रहे हैं तो हम कुछ टैक्स काट लेंगे, उसको बोलते हैं टीडीएस। तो सेम यहां पे देखा जाए, कहता है कि इंटरेस्ट रिसीव डिले रिफंड, तो हमारा टैक्स एडवांस में सरकार के पास कई बार जमा हो जाता है। जब एडवांस में जमा हो जाता है तो हम सरकार से बोलते हैं भैया हमारा टैक्स क्यों काटा, हमारे पैसे दो, तो सरकार बोलती है हम देंगे पैसे, हमारे पास 120 करोड़ के, 120 के 130 करोड़ इतने सारे आबादी हैं, उनके सबके धीरे धीरे करके चेक करके देंगे। तो हो सकता है कि आपके पैसे जो सरकार के पास रह गए हैं, आपके पैसे जो सरकार के पास फंस गए हैं, उस पैसे को आने में आपका एक साल लग जाए। तो एक साल तक सरकार ने आपके पैसे को होल्ड किया तो सरकार उसके ऊपर ब्याज देगी, इतनी ईमानदार है सरकार, उसके ऊपर क्या करेगी, आपको ब्याज देगी। ब्याज का रेट अलग होता है, वो 6% पर एनम के हिसाब से ब्याज दे देती है, उनका कैलकुलेशन होता है। तो सर यहाँ पे वो भी कंपाउंडेड नहीं, एसआई के हिसाब से देते हैं। तो आपका इंटरेस्ट रिसीव हुआ delay payment of income tax refund में, तो आपको जो इंटरेस्ट मिलता है वो इंटरेस्ट को भी बोले कि भैया तुम्हें फायदा हुआ ना, अब आ जाओ अदर सोर्स में, इसके ऊपर फिर से आप क्या करो, टैक्स दे दो। इसके बाद आ जाते हैं सर यहाँ पे income from royalty not connected business. Royalty का मतलब क्या होता है सर? रॉयल्टी आपने ऐसा कोई काम किया है जिसका यूज करके कोई पैसा कमा रहा है, तो ऐसे जगह से रॉयल्टी आता है आपका, तो उसको हम कहां मान लेंगे, अदर सोर्स के अंदर कंसीडर कर लेंगे सर। और सर क्या रह गया इसमें, देखिए आपसे बोला गया कोई छह इनकम बताइए, कोई छह इनकम बता दीजिए जो अदर सोर्स में आता है। मैं बोल दूँगा सर गिफ्ट आता है, डिविडेंड आता है, लॉटरी की इनकम आ जाएगी, अनडिस्क्लोज इनकम आ जाएगा, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट की सैलरी आ जाएगी, इंटरेस्ट आ गया आपका, या फिर क्लोजिंग का जो आपका क्लोजली कंपनी है, तो इतने सारी चीजें आपका एग्रीकल्चर आउटसाइड इंडिया, तो इतने सारे आपके इनकम है जो कि कहाँ के माने जाएँगे यहाँ। एक और रह गया इसके अंदर इंपॉर्टेंट था, उसके ऊपर क्वेश्चन पूछा जाता है, मेरे से स्किप हो गया माइंड से, लेकिन अभी तो करेंगे ना, फैमिली पेंशन। कल, कल पहले आज वाली खत्म करें, कल की क्लास कल देखेंगे, पहले आज वाली खत्म कर लेते हैं। फैमिली पेंशन इंपॉर्टेंट है, यानी इसके अंदर बन गए पाँच क्वेश्चन। कौन कौन सा? गिफ्ट, डिविडेंड, आपका एक तो लिस्ट ऑफ इनकम, एक आपका लॉटरी और एक बन गया family pension. Sir family pension ना income tax के सैलरी चैप्टर में भी सिखाया है। फैमिली पेंशन का मतलब क्या होता है पहले तो ये समझ लो सर। मान लो मिस्टर एक्स है, मिस्टर एक्स जो है वो वर्किंग है, ये जॉब करते थे। सर कहाँ जॉब करते थे? मान लेते हैं ये जॉब करते थे गवर्नमेंट रेलवे में। हालाँकि 2004 के बाद पेंशन का जो रूल था, रेगुलेशन था, उसको बंद कर दिया गया, पेंशन मिलता नहीं है, लेकिन पुराने लोग तो अभी भी हैं जिनको पेंशन मिलता है। ये जॉब करते थे, इनका रिटायर हो गए ये। सर रिटायर होने पे इनको बड़ा सारा 50 लाख रुपए तो कैश मिला और उसके बाद इनको हर महीने तीस हजार रुपए का पेंशन मिलने लगा। हर महीने कितने का पेंशन मिलने लगा? यानी अब इनको जॉब पे नहीं जाना। और ये पेंशन पता है कैसे मिल रहा है तीस हजार? इनके सैलरी में से जो बारह परसेंट पीएफ कटता था ना, उसी पै-, पैसे को क्यूमुलेटिव कर कुरा के वो देते हैं। तो आप जब आगे इंडस्ट्रियल लॉ पढ़ोगे ना, उसमें ईएसआई और पीएफ है आपका अठारह सौ, आ, उन्नीस सौ बहत्तर एक्ट का लगता है, तब वहाँ पे आपको डिटेल बताया जाएगा लॉ में जब पढ़ोगे तो। तो सर रिलेटिव सॉरी जो ये है रिटायर होने के बाद इसको हर महीने कितने मिल रहा है? तीस हजार। सर हर महीने तीस हजार जब मिल रहा है तो तीस हजार मिलते मिलते इसके पचास लाख तो मिल गए अलग, अब तीस हजार क्या ये जॉब पे जा रहा है? तो जो तीस हजार है ना, ये तीस हजार रुपए इसका टैक्सेबल हो जाएगा। कहां? सैलरी में। कहां टैक्सेबल हो जाएगा? इसकी वाइफ भी है सर, मिसेस एक्स। अब तीस हजार मिल रहा है, कुछ काम है नहीं, पैसे हर महीने आए जा रहे हैं। इन्होंने क्या करा कि एक दिन कुछ ऐसा एक्टिविटी करा, मान लेते बहुत ज्यादा ड्रिंक कर लिया, ड्रिंक करने में ड्राइव कर रहे थे, एक्सीडेंट हो गया और जो हमारा मिस्टर एक्स था अब वो चले गए, ठीक है, वो चले गए, वो नहीं रहे यहाँ पे, ठीक है। जब वो नहीं रहे यहाँ पे सर, तो ऐसा नहीं है इसको पेंशन, अब पेंशन इसको तो मिल नहीं सकता क्योंकि पेंशन देने वाले को भी जाना पड़ेगा। तो ऐसे सिचुएशन में पेंशन किसको मिलेगा, इसकी, अब इसकी वाइफ को व्हाट एवर पेंशन मिलता है, मान लेते हैं कि फिफ्टी परसेंट मिलता है पेंशन, पेंशन कितना मिलता है ये मेरे लिए भी सुनी सुनाई बात ही है कि कोई बोलता है सर आधा मिलता है, कोई बोलता है पूरा मिलता है, कोई बोलता है कितना मिलता है, पता नहीं भैया, मैंने देखा नहीं किसी का सैलरी स्लिप वगैरह और ना मुझे पता चला है तो, लेकिन हाँ उसके फैमिली को मिलता है, मतलब उसकी वाइफ को। जब वाइफ को पेंशन मिल रहा है तो ये तो जॉब नहीं कर रही, लेकिन फिर भी इसको पैसे मिल रहे हैं, तो इसके इनकम को हम क्या सैलरी में टैक्सेबल करेंगे? बोला नहीं, इसके इनकम को कहां टैक्सेबल कर दो, अदर सोर्स में। तो इस पेंशन को जो उसके परिवार को मिल रहा है इसको बोलते हैं फैमिली पेंशन। इसको क्या बोलते हैं? परिवार के पेंशन को। लेकिन गवर्नमेंट ने यहाँ पे बोला भैया फैमिली पेंशन मिल रहा है तो एक तरीके से दुख की बात है कि आपका मेन मुखिया चला गया घर से, आपको पेंशन दे रहे हैं, इस पे टैक्सेबल करेंगे लेकिन रूल लगा के टैक्सेबल करेंगे, कुछ एग्जेम्पशन भी देंगे। तो यहाँ पे रूल लगाया गया सर आपका एग्जेम्पशन मिलेगा, सर एग्जेम्पशन मिलेगा कितना, point number one actual receive, point number two maximum limit पंद्रह हजार, मैक्सिमम लिमिट कितना पंद्रह हजार। अगर आपका चौदह हजार रुपए पेंशन मिल रहा है, ये पूरे साल का है, ये नहीं पर मंथ नहीं है, ये कहीं सोचो पंद्रह हजार इसका एग्जाम्प्ट हो जाएगा, पूरे साल का लिमिट होता है ये। क्योंकि अगर मैंने बोला कि भैया ग्रेजुएटी आपका बीस लाख एग्जाम्प्ट है तो महीने का है क्या, तो ऑल ओवर लाइफ का हो जाता है एक तरीके से। तो ये पंद्रह हजार रुपए आपका, या तो आपका पूरे साल में चौदह हजार रुपए का पेंशन मिल रहा है तो एग्जेम्प्ट है। और ये वो वाला पेंशन नहीं है जो कि गवर्नमेंट देती है, जैसे कि आपने देखा होगा सिक्सटी से अबव होने का ओल्ड एज का पेंशन मिलता है, उस पेंशन की बात यहाँ पे नहीं चल रहा है, यहाँ पे नॉर्मल जो जॉब वाले हैं। और या फिर actual receive whichever is lower, जो भी होगा वो आपका एग्जेम्प्ट हो जाएगा। लेकिन गवर्नमेंट ने यहाँ पे रूल क्या लेके आई कि भैया पेंशन में हमारे इंडिया के अंदर कई बार जो ऑन ड्यूरेशन जॉब पे जो डेथ होती है उसके अंदर सबसे ज्यादा आर्मी सोल्जर्स होते हैं, क्योंकि वो बॉर्डर पे गए, कुछ ऐसा हैपनिंग हो गया, वॉर हो गया, तो वहां डेथ हो जाता है। तो अगर ऑन ड्यूटी किसी सोल्जर को, ऑन ड्यूटी की बात कर रहे हैं, रिटायर होने के बाद नहीं, ऑन ड्यूटी किसी सोल्जर की डेथ होती है तो उसका पेंशन उसकी वाइफ को मिलने लगेगा और उसकी वाइफ को गवर्नमेंट ने फुल्ली एग्जेम्प्ट करा हुआ है, उसके ऊपर टैक्सेबल नहीं होगा। या फिर किसी को परमवीरा चक्र, इनका ना एक अवार्ड होता है जो इनको देते हैं, गैलेंट्री अवार्ड होता है, परमवीरा चक्र अवार्ड होता है। अगर किसी सैनिक को ये अवार्ड मिला गया है परमवीर चक्र के नाम से, तो वो जो मिलेगा पेंशन भी, जो फैमिली पेंशन उसको मिलेगा उसके फैमिली वाले को, वो क्या होगा, फुल्ली एग्जेम्प्ट होगा। तो ये सारी बातें यहाँ पे है। एक बार फटाफट से हम कंक्लूड करेंगे, अभी छुट्टी नहीं होगी, टेंशन मत लो। बच्चे कह रहे हैं सर पीवीटी तो कंपनी शेयर इशू ही नहीं कर सकते हैं, ठीक है, अपने एम्प्लॉय को दे सकते हैं, एम्प्लॉय मतलब इसॉप तो दे ही देते हैं वो, तो किसको इशू नहीं कर सकते, स्ट्रेंजर, आउटसाइडर को पब्लिकली नहीं इशू कर सकते, लेकिन अपने एम्प्लॉय को दे सकते हैं। चलिए सर आ जाते हैं, एक बार टेन ईयर के कुछ क्वेश्चंस देख लें। अब बताओ कौन से पेज नंबर पे, यहीं से देख लेते हैं। Other source, other source, other source, 48, ये कुछ और आ गया, ये तो कोई और आ गया, अभी देख लेते हैं ये क्या है, शायद ये है, पीछे था 48 तो नीचे है, लेकिन नीचे कैपिटल, कैपिटल गेन के बाद है। अच्छा कहाँ गया, चैप्टर वाइज नोट्स बनाने हैं। खत्म। ये रहा। Sir income from other source देख लीजिए, आपके सामने क्वेश्चन है। क्या पूछा गया पहला सवाल जो कि बार बार आया, 10 में, 12 में, 13 में, 14 में, 17 में। What do you understand by income from other source? Give item income which specially taxable. आपका कहाँ होगा, सेक्शन छप्पन दो के अंदर। छप्पन दो के अंदर ना टैक्सेबल हो जाता है, छप्पन दस के अंदर एग्जेम्प्ट हो जाता है। तो सर जो टैक्सेबल होगा अदर सोर्स में, तो सारे क्या करने, लिस्ट बताने हैं। जैसे यहाँ लिस्ट बता दिया, डिविडेंड बता दिया, विनिंग लॉटरी बता दिया, इंटरेस्ट बता दिया, सब लेटिंग बता दिया, और हाउस प्रॉपर्टी, हाउस प्रॉपर्टी में एक पॉइंट रह गया, सब लेटिंग हाउस। मतलब आपका मैंने हाउस प्रॉपर्टी में सब ऐसे बताया था, मैंने रेंट पे दिया और उस टेनेंट ने किसी और को रेंट पे दे दिया, तो उसकी इनकम सब लेटिंग में आ जाएगा। पहला क्वेश्चन क्लियर है जो मैं बोल रहा था, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कितनी बार एग्जाम में आया, सिर्फ लिस्ट बताना है। क्या लिखा है इन्होंने, लिस्ट।
क्वेश्चन नंबर टू, आपको बताना item deduction allowed computing the income under the income from other source. ऐसे क्या चीजें हैं जिसके लिए आपको खर्चा, तो जब कभी भी अदर सोर्स के इनकम को कमाने के लिए आपका खर्चा होगा वो सभी माइनस हो सकता है, लेकिन एक्सेप्ट लॉटरी में नहीं करोगे। तो कहता है कि सब कुछ हो सकता है, आर रीजनेबल अमाउंट जो भी आपने खर्च किया है वो माइनस कर सकते हो। In case of machinery plant furniture उसके ऊपर खर्चा हो रहा है, आपने रेंट पे दिया उसके ऊपर डेप्रिसिएशन वगैरह आप चार्ज कर सकते हो, और आपका डेप्रिसिएशन नहीं तो उस पर जो होने वाला किराया वगैरह है वो चार्ज कर सकते हो। तो यहाँ पे कहने का मतलब है सर वो खर्चा जो कि आपका उसको कमाने के लिए किया जा रहा है, अदर सोर्स के अंदर जा रहा है, उसको माइनस किया जा सकता है। कहता है discuss the tax treatment of family, तो फैमिली पेंशन में वही हो गया सर, पंद्रह हजार रुपए तक एग्जेम्प्ट है। आ, मैं वन थर्ड, मुझे यही कंफ्यूजन था, स्टैंडर्ड डिडक्शन कितना था, वन थर्ड था। मैं यहाँ लिख देता हूँ सर, ये दो पॉइंट लिखा है ना मैंने, वन थर्ड ही लिखवाया था मैं, वो थोड़ा सा कहाँ करा मैंने, अभी करा तो था, कहाँ चला गया, ये रहा, ये एक्चुअल काट दीजिए, वन थर्ड कर लीजिए ऑफ पेंशन, ठीक है। चलो सर, फैमिली पेंशन के ऊपर कितनी बार क्वेश्चन आया हुआ है, ये यहाँ पे ईयर नहीं लिखा लेकिन मैनी टाइम ये रिपीटेड है, मैं पहले बता दूं आपको। कहता है discuss the following suitable example, gross up lottery. Gross up कैसे करते हैं, ये देखो जो मैंने बताया था फॉर्मूला, तो 100 डिवाइडेड बाय 70 ये कह, पूछा गया था। Gross up interest on security, तो सर इंटरेस्ट ऑन सिक्योरिटी का भी ऐसे होगा, अगर 10% है होगा तो डिवाइडेड बाय 90 करना, इंटू में क्या कर देना है आपने, 100 कर देना है। चलिए सर और क्या आया था, when the money receive without consideration treat income under the tax also, तो यानी वो रिलेटिव वाला विदाउट कंसिडरेशन आपको मिला है, तो वो पचास हजार वाली सारी बातें यहाँ पे लिखी जाएगी। इसके साथ ना एक और पॉइंट मैं डिस्कस करना भूल गया और इसके अंदर डिस्कस नहीं किया कि सर आपका एडवांस मनी फॉरफीचर, हालांकि कैपिटल गेन में डिस्कस कर लिया था तो वो भी लिस्ट का पार्ट हो सकता है। 14 के बाद कोई भी एडवांस फॉरफीचर मनी करोगे तो वो भी किसका पार्ट हो जाएगा हमारा, अदर सोर्स का। तो कुछ एक पॉइंट रह गया है, लेकिन आपके 10 से ज्यादा तो हो गए लिस्ट, जो मे बी आपको याद भी हो और लिस्ट आता है तो आपको वही लिखना है, ठीक है ना, क्लियर है यहां तक। तो चलिए सर यहां तक हमारा ये चैप्टर होता है पूरा खत्म, और अगली क्लास के अंदर यानी कल वाली क्लास के अंदर, कल का टाइमिंग सेम टाइम रख लें, कल भी सेम टाइम क्लास रहेगी, टाइम बदलते नहीं है, क्या दिक्कत है। कल सेम टाइम क्लास रखते हैं सर, कल अगला चैप्टर करेंगे, या तो एग्रीकल्चर कर लेंगे या पीजीपीपी। एग्रीकल्चर करेंगे तो कल ही खत्म हो जाना है, पीजीपीपी करते हैं तो उसमें तो टाइम लगेगा। तो आप चैप्टर में मान के चलो, आप लिस्ट निकाल लेना इंडेक्स, उसमें से टिक मार्क लगाते जाना कौन कौन से चैप्टर हमारे हो रहे हैं। नमस्ते।